श्री शिवाय नमस्तुब्याम हर हर महादेव कैसे हैं आप सब शनिवार के दिन करने वाला बहुती अच्छ कुपा है जो आपको पीपल के वरुक्ष के वहाँ पर करना है जिससे आपके जीवन में आर्थिक समस्या दूर होगी आपके पित्रों का आशिरवाद मिलेगा और स शनि से जुड़े दोशों से भी आपको रहत मिलेगी तो पुझ्य गुरुदेव की ही कता सुनकर के समझाने का प्रयास कर रहे हैं अगर चैनल पर नए आया है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशे की तरह श्री शिवाय नमस्तुब्याम जरू देखे गुरुजी कहते हैं कि जो पीपल का जो पेड़ होता है उसमें शाक्षात लक्ष्मी और नारायन का वास होता है शेनिवार के दिन यानि कि शेनिवार के दिन आप पीपल के पेड़ को छूबी सकते हैं ध्याना कि आपको ये जो उपाय करना है इसके लिए आपको च किसी भी people के पेड के वहां पर जाना है अब यह उपाय आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है किस परकार से कना है देखो आपको सबसे पहले जो माठीका जो दीपक है वो रखें उसके उपर आपको कपूर रखना है अब जो बताशा लेकर क्या आए उस बताशी को आप तोड़ लें आप तुकड़े में कर लें या तो आप उसका चूरा कर लें और उसको दीपक के अंदर डाल दें ठीक है पहले आपने कपूर डाला फिर बताशा डाला अब आपको क्या करना है दो लोंग लेनी है ध्यानक है लोंग जो होगी वो तूटी होगी यानि कि जो लोंग का जो फूल रहताए न वो तूटा हुआ नहीं होना चाहिए दो लोंग आपको साबोथ फूल वाली लोंग लेनी है को क्या करना है आपके सीधा हात में रखना है और आपकी जो भी समस्या है वो आपको बोलना है जो भी बड़ी से बड़ी कि अगर आप जलाते हैं तो इससे मातल लक्षमी बहत प्रसंद होती है क्योंकि बताशा जो है वो मातल लक्षमी को बहत प्रिय है तो पीपल के वरुक्ष में मातल लक्षमी का वास होता है तो जड़ के वहाँ पर आपको ये दीपक रखना है और ये प्रजुलेट कर देना है और इसमें जो दो लोंग डाली है उससे आपके पितर भी प्रसन न होंगे और शनी देव भी प्रसन होंगे तो बहुत ही आसान सा उपा है देखिए हो सके तो कम से कम पांच शनीवार के दिन अगर आप लगातार करते हैं तो आपको पहले ही दीन से इसका असर देखने को मिल जाएगा तो बड़ा ही आसान सा उपा है अगर कुछ भी चीज समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना गलती बिल्कुल भी नहीं करना है श्रीश शिवाय नमस्तु ब्यम हर हर महादेव